हेलो एंड वेल्कम गाइज वेल्कम टू टू चैनल अगें आज हम फिर से स्वागत करते हैं आप सबका एक नए वीडियो लेक्चर के साथ आज हम पढ़ेंगे कम्यूनिटी ओर्गनाइजेशन का पार्ट टू यह पार्ट टू इसलिए है क्योंकि इसके पहले हमने कम्यूनि के लिए जो भी टॉपिक है वह क्लियर होना चाहिए तो इसके पहले जो वीडियो बना हुआ होई उसमें कम्यूनिटी के जो भी एसपेट्स रिलेटेड है वो सारे चीज क्लियर किया हुआ है तो अगर आपको लग रहा है वो वीडियो आपको देखना चाहिए तो आप देख सकते हैं तो आज हम पढ़ने वाले हैं Community Organization Part 2 जो हमारा काफी एक important topic है social work का क्यों important है क्योंकि जो Community Organization है यह हमारा primary method में third primary method होता है इसके पहले case work और group हुआ है और case work group work हम लोग का already clear है basic basic सारे clear है और कुछ depth का वे video हम लोगोंने बनाया है तो आशा रखता हूँ कि आपका topic clear हो गया है आज जो पढ़ रहे हैं वो है Community Organization ठीक है तो सबसे पहले आते हैं definition के बारे में definition के बारे में पढ़ते हैं कि Community Organization क्या है तो सबसे जो important definition है वो है Mary G. Ross का और इनका जो काम है यह Community Organization के उपर काफी इनका काम है तो हमारे लिए यह जो नाम है Mary G. Ross यह आपको याद रखना पड़ेगा क्योंकि यह बहुत बार आपके पास यह नाम आते रहेंगे और आपको इनका काम के बारे में भी डिटेल जालना है तो इनका जो definition है Community Work का वो हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं और उसको explain करते हैं सही तरीके से ठीक है So Community Organization is a process by which a community identifies its needs or objectives gives priority to them Find resources to deal with and in doing so extend and develop cooperative and collaborative attitudes and practice in the community So देखिए काफी अच्छा definition है हम थोड़ा थोड़ा करके पढ़ेंगे और उसको समझने के प्रयास करेंगे So इनका जो definition है वो अपने ही आप मेंना बहुती मतलब क्लिस्टन क्लियर है क्यों है क्योंकि यह जो definition है अगर हम तोड़ तोड़ के पढ़ते हैं तो हमारे पास already एक क्लियर हो जाएगा देखिए क्या बोल रहा है Community Organization is a process तो क्या है जी? Community Organization एक process है By which a community identifies its needs or objectives यह process के तोरान क्या होता है? Community needs or objectives को बनाता है तो पहले तो समझेए कि Community Organization जो होता है वो Community का एक process होता है Organize करने के लिए क्या होगा? सबसे पहले need assessment होगा मतलब जरूरत क्या है? और objectives क्या है? उस Community का क्या objectives होना चाहिए? Organize करने के लिए क्या objectives होना चाहिए? Give priority to them सो हमारे पास तीन चीज़ अभी तक आ गया क्या है Community Organization एक process है सबसे पहले दूसरी बात के पहले need assessment किया जाएगा objectivity बनाया जाएगा और जो list आपका बन गया need का objectives का उसी list में से आपको priority चूज़ करना है के कौन सा पहले करना है? कौन सा बाद में करना है दूसरा point ये भी है कि आपके पास कुछ resources होंगे community में उस resource को use करने लायक अगर कुछ priority में होगा उस list में होगा need objectives में तो उसको आप पहले कर सकते हैं जो resources आपके पास available नहीं है उसको बनाना पड़ेगा develop करना पड़ेगा ठीक है find resources to deal with and in doing so हमने अभी बात कर लिया इसके बारे में के community work community organization क्या है process है need और objectives को find कर दिये priority बना दिये और resources को लेके deal कर लिया उसको और उसके बाद क्या है extend and develop cooperative collaborative attitudes and practice in community तो resources को use करना है extend करना है develop करना क्या है develop करना cooperative minds collaboration और ये attitude लेके आगे इस community में इसको practice set करना है तो देखिए कितना आसान है और कितना clear है आपको एक बार फिर मैं बताता हूँ एक community organization is a process एक process है जिसमें पहले आपको क्या करना है need identified करना है objectives clear करना है फिर priority list बनाना है इनके हिसाब से Mary G. Ross के हिसाब से फिर जो resources है उसको उससे deal करना है extend करना है develop करना है community को और cooperative mindset बील्ड करना है collaborative mindset attitude इसको बनाना है उस community के अंदर आपस में लोग जुड़े रहे एक दूसरे को भाबनाव को समझे cooperation करे और ये practice को क्या करना है community के अंदर plant करना है ताकि ये होता रहे continuously चलता रही यही practice तो ये हो गया जी हमारा community organization का definition जो Mary G. Ross ये ने दिये थे ठीक है अब हम आगे और पढ़ते हैं थोड़ा सा और clear करते हैं एक दो तीन जब definition पढ़ेंगे तो उसके बार में एकदम आपको knowledge clear हो जाएगा ठीक है जुड़े रही है बस आखरी तक आप देखते रही है आपको clear हो जाएगा अब हम पढ़ रहे हैं क्रेमर एंड स्पेश की दिये हुए community के definition को community organizations refers to various method of interaction whereby a professional change agent helps a community action system composed of individuals group of organizations to engage in planned collective action in order to deal with special problem within the democratic system of value अब इसको भी हम पढ़ते हैं थोड़ा सामझने के प्रयास करते हैं कि इनका कहना है कि community organization various methods of interaction है अब देखिए इसके पहले हम लोगों ने दो method complete कर लिये हैं social work का क्या है group work और case work और group work और case work direct direct community organization के साथ relate करता है हम आगे जाके उसके बारे में भी बात करेंगे तो जब direct relate करता है इसका मतलब वो सारे method भी इसके साथ है तो बहुत सारे method हो गया इसका मतलब whereby ये professional change agent help community action अब देखिए professional term हो गया देखिए जब community organization का बात होता है तो trained person लगता है इसके लिए कोई भी नहीं कर सकता ऐसा नहीं है कि कोई भी person या कोई भी person उसको बना लेगा community organization उसके लिए trained होना ज़रूरी है क्योंकि ये scientific होता है और scientific कैसे होता है research के साथ होता है research होने के बाद वो plant किया जाता है process होता है और उस process को follow किया जाता है तो जब आपको उसके बारे में पढ़ना पड़ेगा सीखना पड़ेगा trained होना पड़ेगा तभी आप जाके करते है जो सीखते हैं पड़ते हैं उसके trained बाद मी बोला जाता है trained person तो professional होना पड़ेगा पहले क्या बात हो रहा है community organization बहुत सारे method के साथ हो रहा है उसके बाद trained person professional agent एक होगा जो क्या करेगा help a community एक help करेगा action system composed of individuals, groups of organizations to engage in planned collective action क्या करना है planned collective action in order to deal with special problem within the democratic system of value इनका कहना है कि community organization एक नहीं बहुत सारे method का interaction है और professional person community के जो system से problem से वो individual से लेके group लेके organized करना है engage करना है plan करना है सबको लेके और collective action plan करना है कोई specific problem को specific problem के उपर जो community से होगा जरूरी है within the democratic system और वो किस तरीके का होगा democratic system जो approach होगा उसको solve करनेगा वो किस तरीके का democratic democratic का मतलब क्या होता है गंतर अंतर मतलब सबके सबको लेके सबके साथ किसी को discriminate नहीं किया जाएगा किसी को छोटा बड़ा नहीं दिखा जाएगा तो इस तरीके से ये हो गया community organization का definition हमने दो definition अभी तक पढ़ लिया और हमें लगता है आपको कहीं ना कहीं clear हो रहा है नहीं हो रहा है तो थोड़ा सा आप भी पढ़िए क्योंकि मुझे लग रहा है community organization के बारे में आपको समझ में आ गया है ठीक है अब हम आगे पढ़ते हैं dimensions of community organization dimensions of organization dimensions हमने पढ़ा था case work के time भी ठीक है process के time पढ़ा था dimensions dimensions of community organization dimension क्या होता है एक कोई एक particular objective objects है उसके साथ relate करने वाले जो भी चीज है उसको एक structure देने के लिए वो सारे चीज उसका dimension हो जाता है ठीक है अब हम इसका community organization है उसका क्या-क्या dimension है वो हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं और समझ लेते हैं सबसे पहले जो dimension है वो है nature of settings and focus और community problems अब देखिए यहां पर एक सब्दा आ गया settings nature of settings अब यहां तक तो setting कुछ था नहीं settings क्या है settings जब आप community work करते हैं community organization करते हैं तो community को organize करने के लिए वहां कि जो members है उसको उन लोगों को organize करने के लिए जो community worker है या जो social worker है उनको setting देना पड़ता है मतलब बैठना पड़ता है वो जिस तरीके से हम लोग case work करने के time settings दे रहे थे उसी तरीके से setting देना है उस community के लिए तो nature of setting देना है nature of setting बनाना है focus on community problems setting किस तरीके का होगा focus on community problems community के जो problems है उसके उपर focus होना है और nature of settings को create करना है settings create करना है यह dimension का बात हो रहा है enhance the functional ability functional ability को बढ़ाना है functional ability के बारे में थोड़ा सा जान करे लेंगे थोड़ा सा पढ़ लेते हैं and ability to influence the social welfare policies देखिए enhance करना बढ़ाना enhance का मतलब क्या होता है बढ़ जाना जैसे हम लोग जब कोई image का photo होता है हमारे पास या image होता है उसका brightness को हम बढ़ा देते हैं तो उसको क्या बोलते हैं enhance कर दिया brightness को contrast को बढ़ा देते हैं तो contrast हो गया enhance saturation को बढ़ा दिया है तो saturation हो गया enhance तो यह enhance the functional abilities जो ability है, समता है, function करने का, काम करने का उस community में उसको क्या करना है enhance करना है और ability to influence the social welfare policies देखे, social welfare policies का बड़ा जोगदान है community organization, community development के लिए क्यों? क्योंकि यह सारे चीज ना resources create करता है जो भी policies होता है welfare policies, जो भी government policies होता है यह सारे resource का generate करते है resource को तो इसको influence करने का जो जिस कारण से यह welfare policies बना है क्या है? कोई ना कोई impact create करेगा, तो वो impact influence करे, भढ़ा एक जगा से दूसरे जगा float हो जाए, इस तरीका करना है समझ रहे हैं आप influence the social welfare policy ठीक है अब हम तीसरी में आते हैं तीसरी dimension employ various techniques देखिए, हमने अभी थोड़ी दर पहले क्या बता है कि community organization जो है, वो scientific है और उसके अंदर बहुत सारा technique भी है तो यह technique को क्या करना है employ करना है technique को साकार बनाना है काम लगे, काम पर आये उस तरीके का बनाना है towards the affecting, interpersonal and intergroup relation देखिए, interpersonal बात हो रहा है मतलब individual, individual के उपर भी वो affecting होना चाहिए और intergroup relation भी होना चाहिए और एक group मतलब इसके अंदर बहुत सारे individual है इसके अंदर बहुत सारे individual है उसमें भी यह effect आना चाहिए जो technique आप यूज करेंगे जो एक social worker या community worker जो technique यूज करेगा वो affecting होना चाहिए वो effective होना चाहिए तो उसका जो effect है वो interpersonal भी होना चाहिए और group relation में भी inter group relation में भी वो काम करना चाहिए increase solidarity, cooperation, collaboration, community and maturity development जो हमने थोड़ी दर पहले ही अभी definition में पढ़ा यह सारे चीज जो भी techniques है वो इस तरीके से काम करना है ताकि अंदर में रहने वाले जितने उस community में रहने वाले जितने भी individual से group है उन लोगों का collaboration पावर बढ़ जाए cooperative nature बन जाए relation बिल्ड हो जाए और maturity में आ जाए तो यह development होगा उस community का ठीक है जी अब हम आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा देखिए यहाँ पर दो point हमने यहाँ पर लिख के रखा है एक है community work और एक है community development जेखिए जब आप community organization पढ़ेंगे तो आपके पास ऐसे बहुत सारे close to terms आएगा close to जो exact meaning तो create नहीं करता है लेकिन close to है और बातों बातों में यह सारे सब्द आप बहुत ज़्यादा यूज करेंगे दिरे-दिरे तो उसी तरीके का एक सब्द का दो सब्द यहाँ पर है एक है community work और है community development तो इसको थोड़ा हम जान लेते हैं basic basic कि यह क्या है और किस तरीके से different है community organization से ठीक है अब community work का माने क्या है community work is general term तक यह क्या करता है general term मतलब कोई भी community work को भी community work बोल लेजे community organization को भी community work बोल लेजे community development को भी आप community work बोल लेजे लेकिन यह है general term मतलब general सब के लिए जो use हो जाता है general that means initiative और activity are delivered at a local level for the right of the pupil and fortering community based approaches for self-development and increasing their stake in the development process देखिए community work क्या बोला जा रहा है कि यह general term है और यह local level पे काम कर रहा है local level पे छोटे-छोटे चीज़ों को लेके जैसे right pupils का right क्या है community based approaches कुछ self-development कुछ increasing stakes in development process यह सारे चीज़ के ओपर community work कर रहा है यह मतलब community work है मतलब कोई भी चीज़ जब हम छोटे local level पे काम करेंगे वो community development का scope बनेगा chances बनेगा उसी को हम community work का reference दे सकते हैं कि यह community work है ठीक है अब जब community organization का बात आ जाएगा वहाँ पर scientific हो जाएगा वहाँ पर process development का बात आ जाएगा वहाँ पर professionalism का बात आ जाएगा वहाँ पर training का requirement रहेगा ठीक है वो direct नहीं apply हो सकता मतलब जैसे community work हम किसी भी चीज़ को बोल सकते हैं कि community related कोई भी development का काम हो रहा है तो that is community work but when we are using the word community organization that time we have to prepare a certain plan or we have to go through a professional way so यह आपको ध्यान देना पड़ेगा अब हम आते हैं community development के बारे में community development के क्या है community development means a process or way of doing something which entails the mobilization, participation and involvement of local people or common importance to them. देखिए community development भी वही बात कर रहा है कि जो local लोगों के लिए, local people के लिए mobilization का, participation का, involvement का और common importance of them हो रहा है. जो common importance है, जो common जरुतमन का चीज़ है, वो सारे चीज़ का जो बात हो रहा है, वो community development है. आपको आसान भासा में मैं समझा देता हूँ, कोई भी community में जो output create होता है, अच्छा output create हो गया, वो चीज़ को हम community development बोला जाता है. कि एक दिखने वाला कोई output हो गया, दिखने वाला, जैसे mobilization किया, तो mobilization क्या हो गया, दिखता है, जब लोग gathering करेंगे एक साथ, कोई एक particular चीज़ हो गया, इसका मतलब कोई ना कोई यहाँ fundamentals काम कर रहा है, और वो चीज़ दिख रहा है, participation, लोग ज़्यादा आएंगे, तो पता चलेगा कि participation है, या जो intention है, people का, वहाँ आने का, वो देखके आपको पता चलेगा कि participation है, intentionally है, वो community development के साथ जुड़ा जा सकता है, जो output हो रहा है, end game जो है, end result है, उसको हम community development का नाम दे सकते हैं, community work, जो general है, कोई भी काम हो रहा है, community work में, वो हो रहा है, community organization, जब हो रहा है, process के तुरू जो टेकनिक, scientific way है, उसके साथ community को सिर्फ, organize किया जा रहा है, किसके लिए, development के लिए, तो देखिए, जब development हो रहा है, वो last output है, last end है, लेकिन जो process बनाया जा रहा है, जिसके तुरू लोगों को जोडा गया, जिसके तुरू community को organize किया गया, तो वो हो similarity है, community organization और community development के उपर, ठीक है, तो हमने थोड़ी देर पहले एक चीज़ का बात किया था, कि पहले जैसे community है, ये community है, ठीक है, अब उसके बाद क्या हो रहा है, community organization हम काम कर रहे है, उसके बाद क्या हो रहा है, community development, समझ पा रहे है, community था, community organize किया, लोगों को process development किया, और उसके बाद community development हुआ, तो अभी जो हम लोग बात कर रहे हैं, वो क्या है, community, community organization, community development, अब यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे थे, कि के community, पहले एक community था, उसके बाद उसको organize किया, community organization के थुरू, और उसके बाद जो output आया, जो result आया, वो है community development, ठीक है, अब हम उसी में, जो similarities है, उसको जान लेंगे, फिर difference क्या है, वो भी जान लेंगे, यह बहुत important है, इसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे, तो थोड़ा का similarities जो है, वो हम बात करते हैं, community organization and community development is not exact contrast from one another, rather it is interrelated with one another, क्या बता जा रहा है, कि जो community organization है, और जो community development है, बिल्कुल contrast नहीं है, तोटेली अलग नहीं है, लेकिन one another के साथ relate कर रहा है, related है, ठीक है, interrelated है, एक दूसरे के साथ related है, पर बिल्कुल same भी नहीं है, और बिल्कुल अलग भी नहीं है, United Nation ने एक बात बोला था, क्या बोले थे, कि community development is overall development, community development क्या है, overall development है, community का, of the society, as a economic, physical, social aspects, ये सारे चीज़ के ओपर, economic के ओपर, physical, social aspects से ओपर, जो भी development है, overall development जो है, उसको हम community development बोल सकते हैं, ठीक है, to achieving the community development, community has to organize first, जैसे हमने बात किया, कि जब ही हमें development का जरूरत होगा, development achievement के लिए, क्या करना है, community को organize करना जरूरी है, ठीक है, there are lots of aspects are related with community development, like democratic, procedure, cooperation, leadership, educational aspects, ये सारे चीज़ क्या है, lots of aspects है, जो relate करता है, community development के साथ, ठीक है, तो ये हो गया similarities कुछ, और हम अभी पढ़ते हैं कि क्या क्या differentiation है, क्या क्या different है, एक community work और community organization के तो, देखिए, community organization हमारा आज का topic है, या हमारा method है, वो community organization होता है, लेकिन बहुत सारे लोग गलत करता है, कि community development बोलते हैं, community development नहीं है, community organization हमारा method है, और वो scientific है, community development हर बक्त scientific नहीं भी हो सकता है, तो, अभी हम जो पढ़ रहे हैं, वो है, community organization और community development के बीच में, जो different, difference है, वो सारे पढ़ेंगे, डिस्टिंक्स बिटूइन community organization, community development, so, community organization is the method, तो, सबसे पहले हमने क्या बोला, community organization method है, या primary method है, हम बोल सकते हैं, of social work, but, community development is a planned program, development क्या है, एक planned program है, with a touch of community organization, ये planned program को भी किस तरीके से run किया जाता है, भाई, touch of community organization के तुरू, ठीक है, community organization emphasized process, rather, community development emphasizes the end or goal, देखिए, यहाँ पर समझना है, community organization emphasize करता है, प्रोसेस को, और community development emphasize करता है, गोल को, या end result को, आपको एक छोटा सा example देता हूँ मैं, तो, आपको समझने में आसानी रहेगा, मान के चलिए, government ने ये plan किया, कि भाई, इस गाउँ में toilet नहीं है, लोग बाहर अपना काम करते है, तो, उस जगा पे toilet plant किया जाए, वहाँ पर toilet का facilities दिया जाए, तो, घर-घर में बता आ गया, कि भाई, toilet करवा लो, free में हो सकता है, कर रहे हैं, तो, जो toilet बनवा देना, उस community में, हर एक घर में, तो, ये हो गया community development का example, क्या हो गया community development, वहाँ पर toilet का requirement था, और toilet हमने वहाँ करवा दिया, लेकिन ये community organized नहीं हुआ, organized तब होता, जब आप उस habit को develop कर पाते, requirement को develop कर पाते, उन लोगों के साथ आप setting लगाते, कोई community worker या कोई social worker वहाँ पर अपना रोल निभाता, और जो requirement है, जो necessity है, वो उन लोगों को feel करवादा, कि भाई क्यूं toilet यूज करना है, क्यूं बाहर नहीं जाना है, नदी किनारे क्यूं नहीं जाना है, टॉयलेट क्यूं जाना है, तो ये जब तक sense नहीं create करेगा, तब तक आपका toilet का output भी नहीं आगा, लेकिन अगर हम certain एक दृष्टिकों से देखे, तो community development हो गया, उनका project complete हो गया, और कहीं ना कहीं वो community development के नाम से चला गया, लेकिन actually में community organized ना होने के कारण, वो community development sustain नहीं करेगा, ठीक है, दो दिन बाद लोग क्या करेंगे, वहीं नदी किनारे चले जाएंगे, और उस जो toilet बना दिया गया है, वहाँ पर कुछ रख देंगे, storage कर या कुछ कर देंगे, उसको दूसरे use करेंगे, जो उसका actual uses है, वो नहीं करेंगे, समझ पा रहें, तो वो हो गया, क्योंकि इसलिए community organization क्या बोल रहा है, emphasizes the process, process को emphasize कर रहा है, अगर वही चीज process को develop किया जाता है, organize किया जाता people को, कि भाई, uses क्या है, requirement क्या है, nature क्या है इसक गोल को सिर्फ देखा जाता है, कि हमें goal को achieve करना है, as community organization structured through a scientific process, अब देखिए, जब community organization करते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है, structured process होता है, perfectly setting बैठाना पड़ता है, कि कब गब आना है, किस तरीके से आना है, एक certain process develop किया जाता है, कि पहले क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, group बनाया जाएगा, किस तरीके से group बनाया जाएगा, क्या-क्या activity होगा, क्या-क्या probabilities create होगा, क्या-क्या resources create होगा, यह सारे चीज़ क्या है, scientific process है, और community worker इसमें trained person होना चाहिए, क्यों scientific process उसी को पता होगा, जो उसको पढ़ाई करके आएगा, जो उसका training लेके आएगा, और अभी दूसरे जगह, अगर हम community development का बात देखेंगे, तो community development, person community development can be formed, any background, community development का बात अगर कर रहे हैं, तो कोई भी कर सकता है, अगर हम पिछले वाला ही example ले लेते हैं, तो जब community, अगर हम वो सचितनाता को हम आगे बढ़ाना चाहते थे, वो feelings को, requirement को बताना चाहते थे, कि toilet क्यों use करना है, तो आपको scientific way में उसको समझाना पड़ेगा, बताना पड़ेगा, कि reason क्या है, लेकिन toilet बनाने के लिए आपको scientific होना कोई ज़रूरत नहीं है, उनको setting देने का कोई ज़रूरत नहीं, बोला भई, तुमारे घर में बना देते हैं, फ्रीवन का, आया है, कर लो तो क्या हो गया, output में, output के लिए या community development के लिए यहाँ पर scientific way follow करने का भी ज़रूरत नहीं है, और जो person कर रहा है उसको assign, उसको knowledge होने का भी ज़रूरत नहीं है, trend नहीं भी होगा, तब भी चलेगा, लेकिन जब community organization होगा, तो वहाँ पर trained person ही कर सकता है, community organization is not time-bounded, community organization time-bounded नहीं हो सकता, क्योंकि इसमें बहुत time-taking होता है, time बहुत लगता है, आप बांद नहीं सकते, continuous process है इसको, और community development time-bounded होता है, और इसमें कुछ specific objectives इसको achieve करना ही, उस time के साथ साथ achieve करना ही काम होता है, ठीक है, अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं, कि people participation and engagement is important for community organization, community organization के लिए क्या important है, people का participation important है, लोग आएंगे तभी आप उसको organize कर पाएंगे, engagement होगा, तभी आपको पता चलेगा, कि organize हो रहा है, तो यह benchmark है कहीं न कहीं, requirement है कहीं न कहीं, लेकिन, जब community development होता है, तो वहाँ पर development को follow किया जाता है, कि जो output result आना चाहिए था, वो आया की नहीं आया, ठीक है, government policies, facilities, service, यह सारे चीज, primary factor नहीं होता है, community organization के रिए, क्यों बताया, क्योंकि वहाँ पर लोग important है, वहाँ community का engagement important है, participation important है, वो important है, यह सारे resources जरूर है, लेकिन, बहुत ज़्यादा factor नहीं है, लेकिन, जब हम community development करते हैं, तो यह सारे चीज, factor होता है, important factor होता है, people organize to solve their problem in community organization people organize किसली होता है, कि solve their problem, where people focus to achieve the goal of community development, community development में क्या होता है, community का सिर्फ goal को achieve करना है, community organization is universal, आप देखिये, जब scientific होगा, जब research के साथ बनाया गया होगा, तो वो कहीं पर भी चल सकता है, ठीक है, कहीं पर भी, जो भी, जैसे scientific, scientist लोगोंने कुछ logic देता है, देते हैं न, Newton का जो law है, वो सारे जगा सेम है, वो लगवग, almost सारे जगा पे सेम है, कुछ जगा चोड़के, वो तो exceptional है, सारे जगा पे होता है, तो, वो scientific चीज, जो भी होता है, वो universal होता है, universal का मतलब, कहीं पर भी आप उसको apply कर सकते हैं, वो सब के लिए applicable है, हर जगा क करेंगे, तो सब जगा के लिए applicable नहीं होगा, वहाँ आपको planning change करना पड़ेगा, as per pupil, as per situation, as per requirement, है न, community organization दर भी changes जरूरी होता है, लेकिन process जो है, वो scientific जो process दिया गया है, कि इसको करने से ये output आएगा, वो जरूर आएगा, वो tested है, है न, जो भी theories है, जो भी हम लोग आग पढ़ेंगे, तब आपको पता चलेगा खुदी, तो आज हम लोगों ने almost बहुत सारे चीज कवर किया, और बहुत सारे चीज हमारा अभी भी बाकी है, हमने हमारा planning यही है, कि इस topic के उपर और भी बहुत सारे part आता रहेगा, जैसे आज का 2 है, फिर कल 3 आ जाएगा, फिर और आएगा, फोर आएगा, तो इस तरीके से धीरे धीरे community को हमें complete करना है, और आप अगर यहां तक पहुंच गया है, तो मुझे लगता है कि यह video जो था, यह lecture जो था, आपका कुछ काम पर आया होगा, और अगर आया है, तो प्लेज हमारा यह channel को subscribe कर लेजेगा, ताकि आ about any pay यह बना रहा है, हम ना तो आपको demand करते हैं कि हमारे कोई course join कर लिजीए, हम तो बस आपको help करने के लिए और हम उसके लिए तत्थपर है, तो आप आपका भी फर्ज बनता है, कि अगर content आपको सही लग रहा है, आपको लग रहा है कि आपका requirement को fulfill कर रहा है, तो किसी और को भी share कीजिए, like और comment करके जरूर बताईएगा कि कैसा लगा, अच्छा लगा है तो अच्छा बताईए, अगर कुछ कमिया लगा है तो वो भी बताईए, ताके हम आने वाले दिन में उसको सुधार कर सके, thank you so much, और अपना ख्याल रखिएगा, जै हिंद, जै भारत. झाल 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 झाल